असलाम लेकुम आज हम बनाएंगे अंजीर का मीठा फिक डिजर्ट अंजीर का मीठा जो हैदराबादी शादियों में बनता है उस टाइप का बनाएंगे अभी फिक का सीजन चल रहा है इजी अवेलेबल है मार्किट में अंजीर और बहुत हेल्दी और बेनेफिशियल होता ह है आप जरू ट्राइ करें यह रेसेपी बहुत इजी और क्विक बनने वाली रेसेपी है बस दो तिन इंग्रेडियंट से ही बन जाती है अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर अंजीर ले लिया है आप केजी इसको अच्छे से वाश के लिया है अब यह देखें बहुत अच्छे फ्रेश अंजीर है अब इसको हम हाफ कट कर लेंगे पीज में से इसी तरह हमें सारे अंजीर कट कर लेना है यह देखिए सारे अंजीर कट कर लिया है मैंने अब इसको एक साइड में रख लेंगे एक सॉस पैन लेंगे उसमें शुगर डालेंगे वन कप यह हाफ कप का मेजरिंग कप है इसलिए मैं दो बार डाल रही हूँ हाफ कप पानी अड़ करेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे शकर और पानी को साथ में अब इसमें फुट कलर डालेंगे थोड़ा सा रड़ फुट कलर फुट कलर ऑप्शनल है अगर आप कुछ चाहिए तो डालें वनना डालें बस दिखने में अच्छा लगेगा कलर अच्छा आएगा इसलिए मने डाला है अब अंजीर एट कर देंगे इसको कर लेंगे एक बार और लेट क्लोच करके पकने देंगे एक five to eight मिन्ट्स के लिए एक बार लिट open कर के चेक कर लेंगे अच्छा मिक सा में कि देंगे इसमें ये देखिए अभी हमारे अंजीर नहीं अभी थोड़ा गलना बाखी है, soft होना चाहिए, अभी ये soft नहीं हुए है, इसमें जाएगा half lemon juice, lemon juice ज़रूर अड़ करें, इसमें आट करेंगे काजू, आप चाहें तो कोई भी dry fruits आट कर सकते हैं, लेकिन काजू का टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए मैंने सिर्फ काजू ही आट किया है, अंजीर अच्छे से गल चुके हैं, और इसको अच्छे सा mix देंगे, और flame off कर लेंगे, ये ready है, बिल्कुल भ आविंग बॉल में, आप चाहें तो इसके उपर वेनिला आइस क्रीम डाल सकते हैं, या मलाई या फ्रेश क्रीम, कुछ भी आट करें, जो आपको पसंद और आट करें, या ऐसे भी सर्फ कर सकते हैं, अगर आपको मेरे रसेपी पसंद आई तो लाइक करें, शेर करें, सब् सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, थैंक यू फॉर वाचिंग अपना अपना ख्यार खें, लाफेज